मायवती ने भतीजे आकाश को दिया गिव मायवती ने कहा इस लड़के को राजनीती में आना चाहिए मायवती के छोटे भाई आनंद के पुत्र हैं आकाश काफी समय से माया के साथ हर जगा नजर आते हैं मायवती नाखिरकार घुमा फिराकर ही सही लेकिन मंच से बोली दिया कि वो अपने भतीजे आकाश को राजनीती में उतार रही है आकाश पिछले काफी समय से मायवती के साथ हर जगा दिखाए देते हैं चुनावी रैली के मंच पर भी आकाश की मौजूती देखी जाए आकाश पायवती के छोटे भाई आनंद के पुत्र है मायवती ने चुनावी सभा में ये एलान कर दिया कि इस लड़के को राजनीती में उतारा जाए मायवती ने जिस चुनावी सबह के मंज से आकाश को लेका एलान किया तो पहले तो उन्हों उसकी भूमी का तैयार की और फिर माइक से एलान कर दिया कि आकाश को राजनीती पे उतारा जाएगा कुछ मीडिया बंदू तो आप लोगों प्री बालूम है कि जब मेरे ख़राब कुछ उत्रूप नहीं मिलती दिखाने के लिए तो फिर वो हमारे जूते चपल के पीछे ही लग जाते मेरे भाई का अकाश इदर बैठा है तो मेरे जनमदीन के मोके पर ये लखनों में था मेरे घर पर था घर की चपल कर नीवी के लेकर मिल दिया एक चैनल तो नायग दिखा दिखा के बता रहा है कि आतास में विदेश की चपल करेंगी अब ऐसा लग रहा था जैसे उसमें विदेश से कुछ खरीत के लातार आतास को वो चपल दिया कि मैंने ये सहसा लिया हला कि मैं अचने परिवार को राजनेती से दूर रखती हूँ लेकिन उचपल ले बुझे ये प्रेडित किया कि मुझे इस मड़की को राजनेती में जरूर दिया चाना इसके लाना मुझे इस दो अफ़ारों में ये पढ़ने के लिए मिला कि जहां स्टेज पर हमारी पार्टी के लोग जो उदर आते हूंके चपल जूते उतार लेते हैं हमें इससे काले ना देना है कोई सुवेचा से अपने चपल जूते उतार के अराम से बैठना चाहता है तो हमें क्या आतराज है अब मैं भी आप लोगों के बीच में बोल रही हो मैं चपल पहन कर आई थी लेकिन आम मेले चपल उतार दी